जे मातादी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जे मातादी जरूर लिखें दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे संतान सत्यमी के वरत में आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए यानि संतान सत्यमी के वरत में खान पान का नियम क्या है? इसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब करके बेल आइकन दबा दें साथी इस वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों भादर पदमा के सुक्ल पक्ष की सब्तमी तिथी को संतान सत्मी का व्रत रखा जाता है ये व्रत संतान की प्राप्ति उसकी कुसलता और उन्नत के लिए किया जाता है जिन महिलाओं के संतान नहीं है उन्हें इस दिन वरत रखकर भगवान सिव और मता पारवती जी का पूजन करना चाहिए इसे से उन्हें संतान सुख का आसिरवाद मिलता है दोस्तों ये वरत इस्तरी पुरुस अर्थात माता पिता दोनों ही अपनी संतान की दीर गायू और सुख सम्रद्धी के लिए रख सकते हैं इस दिन प्राता काल जल्दी उठकर इसनानादी करके सच्छवस्त धारण करें ध्यान रहे जब तक आप संतान सत्यमी की पूजा ना कर लें तब तक आपको निरजल और निराहार ही रहना है पूजा होने के बाद ही आप कुछ खा पी सकते हैं पूजा से पहले भोग प्रशाद बनाया जाता है इसमें कुछ लोग खीर वा पूड़ी का भोग लगाते हैं तो कुछ लोग गुड़ी या सक्कर के मीठे पूए बनाते हैं तो आपके हाँ जिस चीज का भोग लगता है वे बना लें ध्यान रखें कि इस दिन नमक का सेवन वर्जित है तो मीठा ही भोग प्रशाद बनेगा दोस्तों संतान सत्त्मी की पूजा दोपहर के समय तक कर लेनी चाहिए पूजा के भोग प्रशाद में साथ साथ पूए चड़ाय जाते हैं जिसमें से साथ पूए माता पार्वती के होते हैं जो पूजा के बाद किसी ब्रामन को दान कर दिये जाते हैं और दूसरे साथ पूए सोयम के होते हैं जो पूजा के बाद खुद को खाने होते हैं आपको बता दें कि संतान सत्मी के वरत में बहुत से लोग एक टाइम फला हरी भोजन और एक टाइम मीठा भोजन यानी प्रसाद में चड़ाई गई साथ मीठे पुए ही खाते हैं लेकिन कुछ लोगों के हाँ पुजा के बाद सिर्फ पूरा दिन में यही साथ पुए खाने होते हैं इसी से ही प्रत खुला जाता है अगर आप अकेले ये साथ पुए खत्म नहीं कर पा रही हों तो फिर आप अपने पती को भी ये पुए खिला सकती हैं लेकिन अपने साथ पुओं से आप अपने बच्चों या घर के किसी अन्य सदस्य को नहीं दे सकती हैं इसका ध्यान लखें और यदि फिर भी आप से पुए बच जाएं तो फिर आप गाय को खिला सकती हैं एक बात बता दूं कि संतान सत्यमी के वरत में वरती को नमक नहीं खाना होता है सिर्फ मीठा भोजन ही किया जाता है लेकिन किसी को अगर कोई हल्थ इसू है तो सिर्फ सेंधा नमक का इस्तमाल करें और कुछ लोग एक टाइम फला हरी भोजन करते हैं तो वे पूजा करने क आप के बाद पानी, चाए, जूस, दूद, फल, ड्राइफ रूट्स आदी ले सकते हैं इसके लावा भी आप समा के चावल, साबू दाना की खीर आदी बनाके भी खा सकते हैं या इसके लावा कुट्टू या सिंघारे के आटा की पूरी भी बनाके खाई जा सकती हैं आप मदिरा आदी का सेवन गलती से भी ना करें, इससे आपका वरत निस्फल हो सकता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी, तो कमेंट में जैमातादी जरूर लिखें। और अगर आपका कोई सवाल है, तो उसे कमेंट बॉक्स में अवस्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें और साथ इसाथ चैनल को सस्क्राइब करें। धन्यवाद।